नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपेश कुमार। स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पूर्णिया यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किए गए रजिस्ट्रेशन कार्ड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि बैचलर और मास्टर दोनों के लिए रजिस्ट्रेशन कार्ड पूर्णिया यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिए हैं। तो इसी संदर्भ में आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि आपको कैसे अपना रजिस्ट्रेशन कार्ड देखना है, कौन सा वेबसाइट के लिंक से देखना है, आप कब तक देख पाएंगे और यह किस लिए जारी किया गया, स्पेशली आपको ऑनलाइन जो यह जारी किया गया यह क्यों जारी किया गया। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबाएं। यदि आप नए नहीं हैं, हमारे चैनल पे पहले से ही बने हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। देर ना करते हुए चलते हैं आज पूर्णिया यूनिवर्सिटी के वेबसाइट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, यह उसका लिंक है। इस लिंक को मैं इस अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे चुका हूँ और इस चीज़ को यहाँ से आप कॉपी कर लेंगे। जैसे ही इस चीज़ को आप लॉगिन करते हैं, आप एंटर करते हैं अपने यूआरएल में, तो आपका इस तरह का इंटरफेस खुल जाता है। इस तरह के इंटरफेस खुलने में यहाँ पे दो तीन चार टैब दिए हुए हैं। आपको जाना है स्पेशली स्टूडेंट वाले टैब में। जी हाँ दोस्तों, ये स्टूडेंट वाले टैब में आपको जाना है। यह है एडमिनिस्ट्रेटर लॉगिन, यह है कॉलेज सेंटर के लिए और यहाँ पे रिजल्ट आप यहाँ से देख पाएंगे। तो आपको स्टूडेंट वाले में जाना है, यहाँ अपने आप को लॉगिन करना है। सबसे पहले यहाँ जो नोटिस दिया हुआ है, इन चीज़ों को एक बार हम पढ़ लेते हैं कि यह क्या लिखा हुआ है। नोटिस फॉर स्टूडेंट, यानी कि please use your login ID and password for login, guidelines to download registration card for student student use only. यानी कि क्या कह रहा है, अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड आप डालें लॉगिन करने के लिए फॉर डाउनलोड रजिस्ट्रेशन कार्ड। यानी रजिस्ट्रेशन कार्ड डालने के लिए अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो आप जब रजिस्ट्रेशन करने गए थे, आप किसी कैफ़े में या खुद से किए होंगे, तो उस समय आपका रजिस्ट्रेशन के लिए लॉगिन आईडी और पासवर्ड बना होगा, वह आप डालें और वहाँ से रजिस्ट्रेशन कार्ड आप देख पाएंगे। चलिए इस प्रोसेस को हम कंप्लीटली आज आपके सामने में बता के दिखाता हूँ, दिखा करके दिख-, दिखाता हूँ कि कैसे यह इसको निकालना है, कैसे क्या करना है आपको। चलिए सबसे पहले क्लिक करते हैं इस ऑप्शन पे, यानी कि स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक कर लेते हैं, एक नया टैब ओपन होता है यहाँ पे यूज़र नेम एंड पासवर्ड का। तो आपको याद होगा दोस्तों, आप जब ने अपने आपको रजिस्टर करने के लिए गए थे यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे, तो आपको यहाँ पे आपका आधार और यहाँ पे भी आपका आधार, यानी कि आपका यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों आपका आधार होता है। जैसे ही आप दोनों में आधार नंबर आप इंसर्ट करके आप सबमिट पे क्लिक करते थे तो आपका पेज लॉगिन हो जाता था और वहाँ से आप रजिस्टर कर पाते थे या कंप्लीट अपने प्रोफाइल को आप देख पाते थे क्या है, कैसे है और क्या करना है। तो आज मैं आपको यह करके भी दिखाऊंगा, कृपया आप हमारे वीडियो पर बने रहें।
अभी आपको हम जस्ट एक स्टूडेंट का यहाँ पे लॉगिन करके मैं दिखाता हूँ। सेम दोनों में डाल देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हैं कि आपका थोड़ा टाइम लेता है, उसके प्रोफाइल में आप लॉगिन कर जाते हैं। देखिए हम उसके प्रोफाइल में लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ पे डैशबोर्ड है, यहाँ पे पासवर्ड चेंज करने के लिए कह रहा है, यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है, यहाँ पे आपका सेशन है। आप ही देख पाएंगे आपकी रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जहाँ से या क्लिक करके आप उस समय में फॉर्म भरे थे। यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन फॉर्म है, जैसे कि आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अब आपका एग्जामिनेशन फॉर्म की बारी है, तो यही क्लिक करके आप एग्जामिनेशन फॉर्म भी भरेंगे। तत्काल हमारा यह वीडियो बना हुआ रजिस्ट्रेशन कार्ड के लिए ऊपर, तो यहाँ पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं वो इस ऑप्शन पे, तो आपका यह प्रोफाइल खुल जाता है आपका, यही आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड होता है। इन इसको आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं और प्रिंट करने के बाद यह स्पेशली यह लागू किया गया है क्योंकि आप यदि रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं और यदि आपका कार्ड में कुछ प्रॉब्लम आता है, कुछ करेक्शन करने की ज़रूरत होती है, तो यहाँ से आप चेक कर पाते हैं कि हमारा सब चीज़ सही है या फिर नहीं है। यदि सब चीज़ सही होता है तो कोई दिक्कत नहीं, यदि सब चीज़ सही नहीं होता है तो क्या करते हैं, इसके लिए आप ऑनलाइन करेक्शन या फिर कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से संपर्क करके इस चीज़ों को आप करेक्शन करते हैं। इसलिए बोर्ड ने जारी किया है ताकि आपकी रजिस्ट्रेशन कार्ड गलत ना रह जाए। चलिए दोस्तों, हमारा यही एक मोटो था कि आपको कैसे रजिस्ट्रेशन कार्ड को चेक करना है, कौन सा लिंक देना है और कैसे आप उसको चेक कर पाएंगे। आपको मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, स्टूडेंट लॉगिन में आपको जाना है, अपना आधार कार्ड लॉगिन करना है और लॉगिन जैसे ही आप करते हैं आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड पे क्लिक करते हुए आपका कार्ड खुल जाता है, वहाँ से आप प्रिंट कर ले या फिर चेक कर ले। बहुत सारा बंधु है जो कि गांव देहात से आते हैं, वह उनके पास कैफ़े की सुविधा नहीं है, वह मार्केट जाते हैं, उससे बीस तीस रुपया या पचास रुपया उससे ले लिया जाता है और उसको बहुत महंगा पड़ जाता है। तो आप खुद ब खुद आप चाहे तो अपने घरों में ही इसको चेक कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन के माध्यम से। आप इस लिंक को लॉगिन करें और वहाँ से आप सीधे आप अपना आधार नंबर, यूज़र और पासवर्ड में डाल करके आप लॉगिन करके अपना कार्ड डिटेल्स चेक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।